डायबिटिक कीटोएसिडोसिस का तीसरी वीडियो है। पिछली दो वीडियो में हमने उसको डिस्कस किया था, उसको आगे फर्दर कंटिन्यू करते हैं। आ, कुछ ऐसे पेशेंट्स जो कि इंसुलिन डायबिटिक कीटोएसिडोसिस के पेशेंट होते हैं वो इंसुलिन थेरेपी लेते भी हैं, उसके बावजूद अगर वो इनमें स्ट्रेस होता है, मतलब फ़र्ज़ करो इन्फेक्शन हो जाता है, तो इन्फेक्शन की वजह से वो एपिनेफ्रिन रिलीज़ हो जाता है। एपिनेफ्रिन आगे जाके ग्लूकागोन को रिलीज़ करता है। ग्लूकागोन रिलीज़ होने की वजह से जो इंसुलिन ग्लूका ग्लूकागोन को जो बैलेंस है वो वो नॉर्मल नहीं रहता, क्योंकि जो पेशेंट इंसुलिन ले रहा है, इंसुलिन के बावजूद अगर उसको इन्फेक्शन हो जाता है तो ग्लूकागोन रिलीज़ ज़्यादा हो जाता है। ग्लूकागोन के रिलीज़ होने की वजह से ग्लूकोज बॉडी में ज़्यादा होगा, तो high level of glucose in the blood, उसकी वजह से यूरिन की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी, जो कि मतलब आगे फर्दर उसको वाटर लॉस ज़्यादा होगा, वाटर लॉस की वजह से वहाँ पे बॉडी डिहाइड्रेट हो जाएगी। तो ये पूरा था कि अगर जो इंसुलिन के पेशेंट्स होते हैं उनको स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, उनको कोई इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए। अगर वो इन्फेक्शन हो जाए तो उसके लिए बहुत ख़तरनाक होता है, क्योंकि उनके ग्लूकागोन वगैरह रिलीज़ होके तो उनमें आगे फर्दर डिहाइड्रेशन काज करता है। दूसरा ये कि जो स्ट्रेस होता है ना, उसके अल्टरनेटिव इसने एक और भी एनर्जी के अल्टरनेटिव होना चाहिए, क्योंकि अगर ग्लूकोज नहीं है तो अल्टरनेटिव ये है कि वो कीटोन बॉडीज़ बन जाती है। कीटोन बॉडी से आगे कीटो एसिडोसिस काज हो जाता है। कीटो एसिडोसिस के पीछे हमने पिछली वीडियो में हमने बताया था कि इनके फर्दर क्या क्या वो हो जाता है, वहाँ पे लेबर ब्रीथिंग हो जाती है, वो वो हाइपरकेलीमिया हो जाता है और एनायन गैप वहाँ पे ज़्यादा हो जाता है। तो कीटो एसिडोसिस के अलावा अगर कीटोन बॉडी जो है वो एसीटोन में कन्वर्ट हो जाती है। एसीटोन आगे जाके लंग्स के ज़रिए, माउथ लंग्स के ज़रिए उसको बाहर एक्सपायर करता है। तो एक एसीटोन जो है वो एक फ्रूटी स्मेल देता है। एक अच्छी बात यह है इस बीमारी के बारे में कि जो पेशेंट होता है उस एसीटोन की वजह से उसके जो माउथ की स्मेल होती है वो एक फ्रूटी टाइप होती है, अच्छी खुशबू वहाँ से इनके माउथ से निकलती है। तो अगर कीटोएसिडोसिस इसकी वजह से कुछ वो पे कुछ कंडीशंस होते हैं, उससे कीटोएसिडोसिस जो होता है वो नोजिया वहाँ पे हो जाता है, उसकी वजह से वॉमिटिंग हो जाती है, मेंटल स्टेटस चेंजेस हो जाता है कि भी वो खुश होते हैं एकदम वो बीमार हो जाता है, या और इसके सेरेब्रल एडिमा वहाँ पे ब्रेन में जो सेरेब्रम है वहाँ पे एडिमा काज हो जाता है, जो कीटोएसिडोसिस की वजह से ये चार क्लिनिकल कंडीशन बन जाते हैं। ये था पूरा। अभी हम लोगों ने डायबिटिक कीटोएसिडोसिस के बारे में पूरी तीन वीडियो में डिस्कस कर दिया और जितना भी टाइप वन डिजीज़ है उनको पूरा हमने डिस्कस कर दिया है। तो दूसरी चौथी वीडियो में हम इसके ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे, कीटोएसिडोसिस के ट्रीटमेंट क्या है। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, कुछ आपको समझ आया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। Thank you.